प्रवलिक टीवी से चर्णप चोसवामी मैं आप से बहुत बड़ा क्वेशन पूछना चाहता हूँ जो इंडिया पूछना चाहती है यह जो आपके इतनी बड़ी पार्टी है भारतिये कोडिंग पार्टी यह बच्चो के लिए क्या कर रही है प्लेस्मेंट और कोडिंग मे याज भाईो और भेनो ये कोडिंग प्लेस्मेंट में गिनी चुनी चार पांच दिक्कते हैं जो मेरे को दिखाई देती हैं एक तो सबसे पहली एक तो ये जो CTC को बढ़ाते हैं जा जाके ये बच्चों को बेवकूफ बनाने की पागल बनाने की कोशिश कर रहे हैं सब मिलके उसको ठीक करना बहुत जुरूरी है दूसरा ये जो स्किल चेक करने के नाम पे वही पुराने घिसे पिटे DSLGO की क्वेशन लाल लाके परोसो जा रहे हैं तुमारे सामने इन सबका solution एक ही दे सकता है एक ही है वो एक ही है क्या क्या सबका मालिक एक क्या कौन भगवान नहीं अरे वो नहीं उन पर हर प्रॉबलम के लिए उनकी पर वास नहीं जाते अभी एक यूट्यूबर बड़ा सा यूट्यूबर एक साल से लगा हुए जिसने तुम्हें सारे उसी के पास चलते हैं चलो उसके बाद जाओ वो सब सॉल कर देगा आज ही करेगा इसी वीडियो में करेगा कि क्या solution है इन सब का मैं चलता हूँ इनको और जगा भी वोट मांगने जाना है तो बोल दे जाओ भारतिया कोडिंग पार्टी जो अपनी CP है कोडिंग पार् अनुस कोडिंग में भी पूरा एकतरफ से सिनारियो में बिकुछ चल रही है कंपनी की तरफ से हो सकती हैं उन सब के बारे में बात करेंगे छे ऐसे टोपिक्स है और एक स्टा तो इक है मरी फोड़ी मेरी गल्ती है मतल़ यूट्यूबर्स की मतलब बेसे कहील ही ली तो जो उसके बारे में बात करेंगे तो शुरू करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले पॉइंट से तो यार जो सबसे बड़ा इशू है वो है Inflated CTC, जो CTC क्या होता है अगर तुम्हें नहीं पता है मैंने काफिसारी वीडियो में समझा है बेसिकली जो तुम्हें सैलरी बोलते हैं पैसे आते हैं, जबकि, मालो तुम्हारे दोस्तों, तुम्हारी मंथली सालरी सेव हो बड़ उसकी CTC पता चला 35 लाग लेकी हुई तुम्हारी 12 लेकी हुई है आदोनों के सेम पैसे रहे हर मही न तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है तुम्हारी पैसे हो, अलग अलग चीज़ हो कि टैक्स है और अलग अलग चीज़े हैं उसको मिला के ही बताएगा जिससे उसकी value बड़े असली में base पे भी अलग है और monthly पे भी अलग ही है जो उसकी आली है सेकिंड प्रॉब्लम होती है जो college करते है इसा कि college को पता होता है कि यह CTC है यह पैसा नहीं मिलने वाला बट उनका अपना advertisement है अपनी value बाकी colleges के सामने बढ़ाने के लिए वो भी ऐसा करते हैं फिर तीसरा company भी कुछ कुछ करती है जो मतलब जबरदस्ती बताती ही नहीं कि उसका break up क्या है कि अगर हम तुमें 50 लाकी salary तो उसमें कितना पार्ट ऐसा जो तुमें कभी नहीं मिलेगा जिंदिगे में बताती ही नहीं company तो वो काफी बड़ा problem है इसको कैसे ठीक कर सकते हैं इसको पर तो I think colleges is a better इस पर attack कर सकते हैं वो सही CTC लिगें हर जगा बच्चे भी अपने interview में पूछें के basic salary क्या है और उस चेक करने के चकर में यह वही पुराने किसे पिटे DSLGO की question रटे रटाए question जो I think 300-500 question कर लो और काफी सारी companies निकल जाती है वाला जो scenario है वो अभी तक चल रहा है जब मैं था तब भी चल रहा था और अभी भी चल रहा है कोई change नहीं आ है इसमें और खराब ही होता जा रहा ह यह तो बहार की companies हैं इंके interview process अलग होते होंगे अलग question पूछते होंगे उसमें भी managers तो इंडियन जाके ही बैठ रहा है HR भी इंडियन ही बैठ रहा है तो वो भी सब scenario same ही होता जा रहा है खराब ही होता जा जा रहा है अब इसमें कोई कुछ कर तो सकता नहीं है obviously असान भी बनाता है कभी-कभी अब इसमें लोग कहेंगे कि यार वो DSL को यूज होती है कहीं नहीं हो सकता है क्यण चैसे DSL को रटी नहीं जाती जिन से DSL को questions नहीं solve dancing को आती है अच्छे से जिनने development आती है अच्छे से जो ऐसी website ऐसा तीम में काम कर लेंगे ते बना लेंगे जो एक DSLGO रटे वाला बच्चा कभी बना भी नहीं पाएगा तो उस चीज में बहुत मतलब मुझे लगता है कि इसमें कुछ कर तो नहीं सकते है बट इसमें यहीं कर सकते है कि जब तुम जिस कंपनी में जाओगे कोशिश करो के वहाँ पे DSLGO की जगा कुछ और तरीके से टेस्ट करने के है कुछ ना कुछ वेस डूड़ने रज्यू में शॉर्ट लिश्टिंग कर लें कुछ भी करें ले इसका बहुत गलत फाइदा उठाते है मैनेजर जिनको अपने प्रमोशन से मतलब होता जिनने नीचे के इंपलोई से कोई मतलब नहीं होता चाहे वो कितना ही कहते रहे के हां मेरको उपर से प्रेशर है ये वो कुछ नहीं होता जब मैनेजर को अपना प्रमोशन देखना है तो सब समाल सकता, यार वो मैनेजर है, उसको वो अगर उपर वालों को नहीं समाल सकता, तो मैनेजर बना कैसे सेम चीज यार, मतलब इंडिया में कोई law तो है, मतलब laws है ऐसा नहीं कहा रहा है, मैं laws ही नहीं है, बट follow नहीं होते तो ऐसा तो कुछ है नहीं कि 8 घंटे ही काम करना है, उससे जादा करोगे तो तुम्हें पैसे मिलेंगे या फिर यही तुम्हारा टाइम होगा कि 9 to 5 भी होगा, अगर रात में कराएंगे तो उसका तुम्हें अलग से पैसे देंगे पहले से बताना पड़े है, इंडिया में सब अपना मस्ट चल रहा है, मैनेजर कभी भी फोन कर देता है रात में भी फोन कर देता है, वीगेंड पे भी तुम्हें फोन आ जाएगा कि आज काम कर लो, कभी और छुट्टी दे दूँगा बहुत दोस्तों का सुना है, मैंने बहुत सारे तो ये होता है इंडिया में बहुत ज़यादा अब इसको ठीक कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं ये मैं नहीं कओंगा, अब इसमें एक ही चीज़ कर सकते हैं कि गभंवनेंट अपने लॉज को थोड़ा सा strict बना सकती है कि अगर कोई एक्स्टा काम कर रहा तो उसको एक्स्टा पैसे उसके मिलने चाहिए क्योंकि जो तुम्हारी लोग 50 लाग की वी salary हो fix तुमने इसले ही तो ले रहे हो कि 40 घंटे काम करोगे हफते में करोगे है या फिर तुम एपने अपने पॉइंट ले करो अगर तुम्हारा आगे पूरा हफ़ता तुम्हारा इस अपने करना है तुम्हारा कुछ बोली नहीं पाएगा तुम्हें खुद भी असानी होगी तो मिले इसका simple सा यार managers को अपना देखना है manager भी है मतलब इतना भी हमा बुरा नहीं बोल रहा है managers के बारे में but इंडिया में थोड़ा सा scene है यार वो काम कराते हैं कुछ भी जूट बोलके कराएं कि हमें seniors उनके उपर से pressure आ रहा है कोई ऐसा pressure नहीं होता मैं बता रहा हूँ मैंने काफी managers से भी बात करी है जितना मतलब मेरे जानने में है सब बताते हैं कि हमारी trick होती है लोगो से extra गाम कराने ही अब overtime के extra पैसे तो यार ये company to company depend करता है अब तुम किसी को कोई law या कुछ ऐसा तो है नहीं overtime के पैसे का अगला point है जो DS Algo से ही थोड़ा related है जो cheating चल रही है आजकल मतलब मैंने काफी सुन रहा हूँ कि लोग telegram groups पे questions के codes भेज़े जा रहे हैं जो online test होते क्यों आजकल covid के वाज़े काफी कुछ online हो रहा है तो full on cheating चल रही है लोग अपना screen share कर के question एक must coder को बिठा लो अपने दोस्त को वो सब की नौकरी लगवा देगा बढ़िया भाई प्लान इससे अच्छा प्लान तो मैंने सुना नहीं अब ये cheating वाली चीज पे तो थोड़ा सा मैं भी skeptical हूँ क्यों हूँ क्योंकि यार जब DSL वो ये चेक करने का तरीका ही उतना अच्छा नहीं है तो अगर तुम इसमें चीट करके भी कर रहे है तो तुम अपना दिमाग तो लगाई रहे हो मैं ये नहीं कर रहा कि सब cheating करो या कोई भी cheating करो मत करो मेरे मेरी तरफ से यह क्याना है बट अगर वो company उतना strict नहीं है या फिर वो company तुम्हें option दे रही है या chance दे रही है या थोड़ा सा भी 5% error और margin of error दे रही है कि तुम cheating कर पा रहे हो तो इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है company की गलती है कि उन्होंने अपना या तो जो भी platform strict नहीं रखा या अपने question नहीं नहीं रखे कि cheating हो पा रही है या फिर इतना useless question है उनका या फिर उनका जो invigilator है वो कुछ check नहीं कर पा रहा तो इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है अगर cheating चल रही है अगर कोई कहे तुम्हें कि या क्यों कर रहे हो cheating अब अगर तुम नहीं करोगे कुछी और की लग जाएगी तो नुकसान तो तुम्हारा ही है ना मालो तुम अच्छी coding करते थे बट एक दूसरा जिसने कोई coding नहीं करी उसकी नौकरी लग रही है तो तुम बैठ के चिला के तुम्हारा तो नौकरी जॉब तो लगने नहीं वाली तुम्हारी monthly salaries आने नहीं वाली तो इसमें मैं कहूंगा मेरी तरह से यह है कि cheating मत करो बट कोई company margin of error दे रही है तुम्हें तो वो company की गलती है तुम्हारी गलती नहीं है अब तुम कहोगे भाया जी यह बहुत बड़िया बाद कर दी अब तो सब cheating करेंगे मेरे को पता है companies of margin of error अपना कम करती जा रहे है तो तुम cheating कर भी नहीं पाहोगे जब तक वो allow कर रही है तब अब तक I think लोग तरते रहेंगे तो इसमें मेरे बोलने ना बोलने से कोई चीज फर्क नहीं पड़ता अब इससे मेरी वीडियो देखे कोई companies मुश्किल तो करनी देंगी अबना टेस्ट होने तो एक किसी और company को दे देना है वो company अपना सम्हालती है जनरल ये recruitment test की चार-प important topic है मेरे भी क्योंकि मैं बहुत बहुत करता रहता हूं अपने दोस्तों से इस बारे में के gender diversity hiring जो चल रही है उसके क्या नुकसान है क्या फाइदे क्या वो सही है क्या वो गलत है तो इसका एक simple सा answer जो सब के दिमाग में set रहना चाहिए जो मैं मानता हूं कि होना चाहिए क मतलब उसमें तो कोई question ही नहीं है उसको तुम चला चला के बोलो बोलो भाया जी ने बोला है के हाँ तुम गलत हो वो तुम बोल सकते हो अगर कोई company बिना बता है gender specific hiring कर रही है तो बिलकुल गलाता है बहुत companies करते हैं मैं अडोबी city बहुत सारी companies को करते सुना और आप और होता है कि एक साल company नहीं करती gender specific hiring तो तब सही हो जाता है तो यह सब चीज़े सुनने को मिलती है मैंने देखी भी है मेरे साथ भी हो है कि मैं cutoff मेरी CGP की clear नहीं होती है जबकि मेरे से कम CGP वाले की cutoff clear हो जाती है तो यह थोड़ा सा सीन है और जिसमें बताया नहीं होता कि य gender specific hiring है तो वो बिलकुल गलत है उसमें मैं कोई support नहीं करूंगा कोई सी भी gender का कि अगर तुम बिना बताया कुछ भी कर रहे हो कि वो फिर एक तरह से discrimination ही हो गया अगर तुम्हें नहीं पताया कि क्या हो रहा है और फिर भी तुम्हें discriminate कर रहे है basis of gender तो वो गलत होगा but अगर gender specific hiring बोल रखी है तो I think company का अपना policy है कि किसको hire करना चाती है उसमें तुम कुछ कर नहीं सकते जाद से जाद तुम ये कर सकते हो कि तुम उस company में नहीं जाओगे बट अगर salary अच्छी दे रहे है तो तुम फिर भी चले जाओगे तो इसमें सोचने वाली जादा बात है नह अब इस पर तुम दुख ही होगे तो उसका कोई फाइदा नहीं है क्योंकि यार कभी ना कभी किसी ना किसी को extra benefit हमेशा मिलेगा चाहे वो किसी reservation का हो चाहे किसी gender का हो चाहे पैसे का हो मानलो उसके घर पे बहुत सारा पैसा है क्या उसका भाई बहन उस company में काम करती है तो फाइदा मिल सकता है आप तो उस पर रोने तो बैठें की नहीं तुम्हें तो अपनी मेहनत करनी है अपनी coding बढ़िया करनी है और अपनी job लेनी है तो इस पर जादा सोचा मत करो कभी problem आती हो कभी बुरा लगता हो मेरे से बात कर लिया करो मैं तुम्हें इसमें motivate कर दूँ अच्छा कि कैसे नहीं सोचना है इसके बारे में diversity hiring के बारे में तो मेरा यही इस पर point है और इसके बाद चलते हैं अपने extra bonus point के उपर जो मैं कहा रहा था ना कि यह मेरे से related है इसमें मेरी ही गलती है मेरी गलती कैसे इसमें हैं गलती सारे YouTubers के जो अभी घ्यान बाजी कर रहे है मेरी तरह और भी मेरे दोस्तों कि तरह तो मैं अपने दोस्तों का तो बहुत बुरा नहीं मानेगे हो सकता है बाकी लोग बुरा मान जाए केके करके और वो फिर पोश्च डाल देते हैं उनके बारे में हम बात नहीं करेंगे बर काफी हद तक कि हम information जो देते हैं वो मोटिवेटेड है बंदा कोडिंग करने के लिए और उसके हिसाब से ग्यान बाजी करते हैं सब मैं नहीं सब उस चक्र में क्या होता है हर बंदे की अपनी यूनीक लाइफ होती है अपना यूनीक जर्नी होती है उसकी वह जर्नी थोड़ी सी खराब हो जाती है इसलिए मैं बंदा निकल के आएगा बंदी निकल के आएगा वो अलग लेवल होगा रहा दर किसी ने पाथ दे दिया किसी ने 500 वाली चीज़े ना वो निकल के नहीं आपाएंगे तुम्हारे अंदर से तुम एक ही पाथ में गुज़ जाओगे तो यार यूट्यूबर से ये थोड़ी जादा common हो जाता है तो उससे uniqueness चली जाती है और उससे coders जो बहार निकल के आते हैं वो जादा अच्छे नहीं निकल के आपाते हैं अब इसका एक और ये भी है कि उससे तुम्हें ग्यान भी मिलता है उससे तुम्हें सोचने की power भी भढ़ती है तो मैं उससे तुम्हें पा knowledge उन्हें थोड़ी सी कम है जो मतलब वो बोल रहे हैं वो उतना exact नहीं है या फिर वो उतना सही नहीं है तुम्हारे मेरे को ऐसा लगता है मैं किसी को point out नहीं कर रहा है बट ऐसी चीजे हैं तो मैं बोलोगा किसी भी YouTuber को बिल्कुल उसने बोल दियो और तुमने मान लिया व अपने questions की list बना लो चाहें लेकिन किसी को ऐसे copy मत करो डायरे क्योंकि फिर तुम्हारा ही नुकसान होगा और अच्छे kodas नहीं निकलेंगे तो यह final point हा मेरे coding और placement वाला scenario इंडिया में कैसे खराब है अब हमारी दुम्हारी उसको ठीक करना हम Indians को ही ठीक करना है उसे कोई और भार से तो करेगा नहीं तो तुम्हारे उपर है यह तुम पर मैंने जिम्मेदारी छोड़ दी है अब तुम्हारे हवाले वतन साती हो तो वही गाना बजा लो अपते दिमां में और शुरू हो जाओ कोडिंग करना मस्त वाली बाकी बहुत सारी वीडियोस तुम देख सकतो मैंने काफी कुछ समझा हाइँ हाओ तो स्टार्ट कोडिंग वर्से सीप वाले टॉपिक को तो आज हमने चुआ ही नहीं क्या क्या चीज़े क्या क्या अची लोगों को बेवकू बनाया जा रहा है क् लैकिया आनलाइन कोर्सेज में बेवकू बनायी जा रहा है उस पर मैं सोच रहें को और वीडियो बनाऊ तो नीचे कोवेंट करके दरूर बताना तो मैं उस पर जरूर बनादेंगा एक वीडियो और जौने से प懂y नहीं से पने वीडि ön को मैं रागे इस विडियो को मैं बाइ बाइ बाइ